नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। फाइनली आप सबके लिए कट ऑफ आ चुका है, जो कि BTSC ANM के रिगार्डिंग जो काउंसलिंग का कट ऑफ रहने वाले हैं और फाइनल जो मेरिट का कट ऑफ क्या रहने वाले हैं, इन कट ऑफों पे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और आपका बहुत ही सटीकली कट ऑफ बताने जा रहे हैं। तो इस, इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। आप लोगों की जो घबराहट है कि मेरा मेरिट बनेगा या नहीं बनेगा, काउंसलिंग में बुलाए जाएंगे या नहीं बुलाए जाएंगे, तो वो सस्पेंस आपका दूर हो जाएंगे। तो आप लोग इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। और जिन कैंडिडेटों को नंबर होने के बावजूद, जितना मार्क्स पे लिया गया है उतने मार्क्स होने के बावजूद भी आप लोगों की जो ऑब्जेक्शन लिंक प्रोवाइड करवाया गया था उसमें यदि नहीं आ रहे थे तो आप लोगों को चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उसमें नोटिस दिया गया था कि आप लोग जो आपत्ति दर्ज किए हैं उसके बाद बाद उनको फिर से जांच किया जाएगा और जांचों के उपरांत काउंसलिंग के लिए मेरिट बनेंगे। तो आप लोगों के यदि वर्क नहीं कर रहे तो ऑब्जेक्शन लिंक, तो उसको लेकर घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। यदि आपका मार्क इस रेंज में वायरी कर रहे हैं तो निश्चित रूप से आपको काउंसलिंग के लिए बुलाए जाएंगे। तो पहले हम लोग काउंसलिंग के रिगार्डिंग कटअप जान लेते हैं, क्योंकि काउंसलिंग पहले होंगे और उसके बाद आप लोगों का मेरिट के रिगार्डिंग जो बुलाए जाएंगे और उसका कटअप बनेगा। तो काउंसलिंग के लेकर यदि हम बात करें, जिस आधार पर बहुत सारे अभ्यर्थियों के मार्क आए हैं या अलग अलग कैटेगरी का, यदि जनरल की हम बात करें जो पॉइंट में दिया गया है उस आधार पर यदि आपका तिरपन मार्क्स, तिरपन पॉइंट्स बन रहे हैं और यदि हम उसी को परसेंटेज में बात करें तो आपको छियासी परसेंट, क्योंकि जनरल में थोड़ा सा टफ रहेंगे, थोड़ा सा कट ऑफ जाएगा, क्योंकि इसमें संविदा वाले भी आ आ जाएंगे, जिसको ज़्यादा नंबर होंगे वो जनरल में ही आ जाएंगे, तो इसलिए इसका कट ऑफ थोड़ा हाई रहेंगे। तो इसका जनरल का कट ऑफ थोड़ा सा इस रेंज में रहने वाले हैं। उसके बाद हम बीसी की बात करें तो बीसी की मार्क्स में बात करें तो उसका कम रहेगा, उनचास नंबर तक, उनचास पॉइंट तक आपका बन रहा है। जो मार्क्स शो कर रहे थे, आपने जो ऑब्जेक्शन लिंक किए थे तो उसमें आपको नंबर शो कर रहा था, आपका मार्क्स जो पॉइंट में था वो शो कर रहे थे। यदि इस रेंज में आपका आ रहा है उनचास तो आपका निश्चित रूप से काउंसलिंग के लिए बुलाए जाएंगे। वही यदि आपका परसेंट में बात करें, यदि आपका परसेंट तो आपके जो मार्कशीट है उस पर उससे आप निकाल सकते हैं। तो यदि आपका परसेंट इक्यासी बन रहे हैं बीसी में तो आपको निश्चित रूप से काउंसलिंग में बुलाए जाएंगे। उसी तरह हम लोग ईबीसी की बात कर लेते हैं तो ईबीसी का बीसी से थोड़ा सा कम रहते हैं, तो इसका जो पॉइंट्स में मार्क के हैं तो वो पैंतालीस रहेंगे और परसेंटेज में यदि हम बात करें तो इसका परसेंटेज सेवेंटी फाइव रहने वाले हैं, तो सेवेंटी फाइव ईबीसी का रहेगा। उसी तरह और भी कैटेगरी जो बच रहे हैं उन सारे कैटेगरी का हम लोग जानते हैं कि किस तरीके से इनका फाइनली कट ऑफ रहने वाले हैं। और आप लोग चिंता नहीं करें, क्योंकि आप लोगों की यदि ऑब्जेक्शन में गड़बड़ियाँ हुई हो हुआ है तो आपको एक बार फिर से ऑब्जेक्शन करने का मौका दिया जाएगा, जो आपको आपत्ति दर्ज करने का, क्योंकि ट्विटर एएनएम के रिगार्डिंग भी दिया है। काउंसलिंग के बाद फिर से एक बार दिए जाते हैं। जैसे कि BTSC ने नया नियम लागू किया है तो आप लोगों को भी निश्चित रूप से मिलेंगे। वही हम यदि बात कर ले ओबीसी का, तो ओबीसी का थोड़ा ज़्यादा रहता है तो उसका 48 रहेंगे, 48 नंबर यदि आपका आ रहा है और परसेंट में यदि बात करें तो 80 परसेंट आपके बन रहे हैं तो आपको निश्चित रूप से काउंसलिंग में शामिल किया जाएगा। आप लोग अपना डॉक्यूमेंट्स को तैयार रखें। वही ईबीसी की बात करें तो ईबीसी का थोड़ा सा उससे कम रहते हैं, तो ईबीसी में इससे कम जाएंगे, तो ईबीसी का ओबीसी से कम रहता है। तो इसका जो मार्क्स बन रहे हैं वो आप लोगों का जो रो मार्क्स बनेंगे वो यदि आपका छियालीस रो मार्क बन रहे हैं और परसेंटेज में यदि बात करें तो सेवेंटी सेवन यदि आपका परसेंट बन रहे हैं तो आपको निश्चित रूप से आपको बुलाए जाएंगे। और अपना मार्क्स आप लोग ने देख ही लिए होंगे, जब ऑब्जेक्शन लेंगे आपने जब ऑब्जेक्शन करने गए थे तो उसमें आपका मार्क्स शो कर रहे थे, और जिनका मार्क नहीं शो कर रहे हैं वो अपना परसेंटेज से निकाल सकते हैं, क्योंकि परसेंटेज तो आप अपने जो मार्कशीट है उससे भी कैलकुलेट करके निकाल सकते हैं। उसके बाद हम यदि बात करें तो एससी का थोड़ा सा कम रहते हैं। एससी में क्योंकि आप सबको पता है कि इसकी जो कट ऑफ रहती है वो जनरली कम रहते हैं, तो इसका cut off यदि बात करें तो मार्क्स में यदि पॉइंट में यदि देखा जाए तो तैंतालीस आपका होने चाहिए मिनिमम, और यही परसेंटेज में हम यदि बात करें तो सेवेंटी टू परसेंट यदि आपके बन रहे हैं तो आपको काउंसलिंग में निश्चित ही बुलाए जाएंगे। और काउंसलिंग की जो प्रक्रिया है वो भी बहुत जल्द होंगे और रिज़ल्ट आप लोगों को बहुत जल्द आने वाला है, उसके रिगार्डिंग भी हम आपको सारा अपडेट बताएंगे। वही यदि बात करें तो एसटी का थोड़ा सीट कम होने की वजह से एससी से थोड़ा ज़्यादा कट ऑफ रहता है, थोड़ा सा है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ज़्यादा कट ऑफ रहते हैं। यदि मार्क्स में एक दो मार्क का डिफरेंट रहता है उससे ज़्यादा का नहीं रहता है, यदि और परसेंटेज में भी एक दो परसेंटेज, एक से डेढ़ परसेंट का डिफरेंट रहते हैं एससी से। तो आपका एसटी में यदि आते हैं, यदि आपका फोर्टी फोर मार्क्स बन रहे हैं और परसेंटेज में यदि तिहत्तर आपका परसेंट बन रहे हैं तो आप लोग श्योर रहिए आप लोगों को काउंसलिंग के लिए बुलाए जाएंगे। तो इस तरीके से आप लोगों की जो कटअप रहने वाले हैं, यदि हम वही बात करें आप लोगों की फाइनल मेरिट की, तो जैसे कि काउंसलिंग में मेजर अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा। जैसे यदि हम बात करें तो दस हज़ार सात सौ नौ सीटों पर बहाली है, और वही हम यदि बात करें काउंसलिंग में तो इसमें बुलाए जाएंगे बत्तीस हज़ार एक सौ सत्ताईस कैंडिडेटों को काउंसलिंग में बुलाया जाएगा, लगभग इससे ज़्यादा प्लस ही अभ्यर्थी को बुलाए जाएंगे। तो इस तरीके से आप लोगों की जो काउंसलिंग की cut off है वो कम रहेंगे। उसके बाद काउंसलिंग होने के बाद आप लोगों को जो मेरिट के लिए बुलाया जाएगा तो मेरिट का cut off अलग रहेगा। तो फाइनली मेरिट के cut off पर भी हम लोग डिस्कस करेंगे, उसके रिगार्डिंग भी हम आपको सारा अपडेट देते रहेंगे। और BTSC के रिगार्डिंग और एएनएम के रिगार्डिंग जो भी अपडेट आएंगे हम सारे अपडेट आपको बताते हैं। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल इसमें इतना ही। Thank you.